हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका D Saraswati academy YouTube channel में। आज का प्रश्न arthshastr class 10 के एक चैप्टर विकास से है। प्रश्न उत्तर जानने से पहले वीडियो को Like और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर देना। प्रश्न है, धारणीयता का विषय विकास के लिए क्यों महत्वपूर्ण है? इसका उत्तर है, धारणीयता का विषय विकास के लिए इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यह हमें भविष्य के लिए संसाधनों को सुरक्षित रखने में मदद करता है। धारणीयता का मतलब है कि हम अपने प्राकृतिक संसाधनों जैसे पानी, मिट्टी, वन और ऊर्जा का इस्तेमाल इस प्रकार करें कि वे खत्म ना हों और आने वाली पीढ़ियां भी उनका लाभ उठा सके। अगर हम बिना सोच समझ के इन संसाधनों का उपयोग करेंगे तो वे समाप्त हो सकते हैं और भविष्य में लोगों के लिए समस्याएं खड़ी हो सकती हैं। धारणीय विकास का उद्देश्य ऐसा विकास करना है जो पर्यावरण को नुकसान न पहुंचाए और लोगों की बुनियादी जरूरतों की भी पूर्ति हो जाए। यह हमें बताता है कि हमें केवल वर्तमान के बारे में नहीं बल्कि भविष्य के बारे में भी सोचना चाहिए। उदाहरण के लिए, हमें पेड़ काटने से पहले नए पेड़ लगाने चाहिए ताकि हमारे पर्यावरण का संतुलन बना रहे। इस तरह धारणीयता का विषय विकास के लिए एक आवश्यक पहलू बन जाता है। तो यही था इस प्रश्न का उत्तर। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को Like और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर देना और अपने सबसे बेस्ट फ्रेंड को ये वीडियो जरूर शेयर करना। और अगर कोई प्रश्न पूछना हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।